तो दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे इस प्लायर को मैं किस लिए उछाल रहा हूँ। तो दोस्तों आपके घर में भी इस तरीके का वेस्टेज प्लायर ज़रूर पड़ा होगा। अगर आपके घर में भी पड़ा है तो आप लोग इस प्लायर से बहुत ही शानदार जो है देसी जुगाड़ बना सकते हैं। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए एक इस प्लायर से बहुत ही सॉलिड देसी जुगाड़ बनाने वाले हैं, तो आप लोग वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pavan maurya, आपका स्वागत है हमारे desi jugaad tech चैनल में। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही देसी जुगाड़ से संबंधित और खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों हम इस जुगाड़ को आपको पहले बना के दिखाते हैं, उसके बाद यूज करके दिखाते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हमें दो टुकड़ा ले लेना है लोहे का, जो कि छः इंच लंबा रहेगा और लगभग दो से ढाई इंच की लंबाई पे हम इसको यहाँ पे देखिए निशान लगा के एल शेप में फोल्ड कर देंगे। तो चलिए इसको फोल्ड करते हैं। देखिए यहाँ पे हमने ऑलरेडी इसको फोल्ड कर दिया है, इसका हाफ कटिंग करके इसको हमने दोनों टुकड़े को फोल्ड कर दिया है। अब इसको हमें कहाँ ज्वाइन करना है, कैसे ज्वाइन करना है आप देखिए। यहाँ पे हम अपना इसको अपने इस प्लायर में यहाँ पे निचले वाले हिस्से और ऊपरे वाले हिस्से में, ये दोनों जगह पे हम इसका वेल्डिंग करेंगे। दोस्तों देखिए हमारा ये जुगाड़ तैयार हो चुका है। हमने इसको दोनों तरफ से अच्छी तरीके से वेल्ड कर दिया है। अब ये एकदम मजबूत हो चुका है। दोस्तों इसमें देखिए हमने जो प्लास इस्तेमाल किया एकदम वेस्टेज प्लास है। यहाँ पे देखिए इसको हमने चारों तरफ से अच्छे से वेल्ड कर दिया है और आगे भी हमने वेल्ड कर दिया। और इसको देखिए यहाँ पे हमने जो हाफ कटिंग किया था यहाँ पे हमने वेल्डिंग करके मसाला भर दिया दोनों तरफ इसको भी। तो दोस्तों अब ये हमारा जुगाड़ एकदम पूरी तरीके से तैयार है यूज करने के लिए। और इसका जो है खासियत ये है कि ये एकदम लाइट वेट है, एकदम हल्का, आपको यूज करने में कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई भारीपन नहीं महसूस होगा। चलिए इसको यूज करते हैं। तो दोस्तों देखिए अब हमारा ये जुगाड़ एकदम तैयार है यूज करने के लिए। अब ये देखिए हम इस जुगाड़ का नाम बता दें, ये जुगाड़ है ईंट उठाने वाला जुगाड़। तो देखिए यहाँ पे हम दो चार छः ठो ईंटा ले लेते हैं इसके लिए, तब आपको हम दिखाते हैं इसका यूज कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पे हमने चार ईंट ले लिया है। अब इसको हम जुगाड़ को यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए इसको हम लगा दिए। अब ये देखिए थोड़ा हमारा ढीला लग रहा है, इसको हम बार बार उठा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों हमारे यहाँ ईंट का साइज़ जो है लगभग बराबर नहीं होता है, सब जगह अलग-अलग साइज़ होता है।
तो हमारे यहाँ का भी ईंट थोड़ा सा उन्नीस बीस है, इसकी वजह से हमारा जुगाड़ थोड़ा सा लंबा है, लेकिन इसमें हम चाहेंगे तो आराम से पाँच ईंट एडजस्ट कर सकते हैं अगर थोड़ा पतला ईंट है। और अगर मीडियम साइज़ का है, जो एवरेज साइज़ होता है ढाई इंच, अगर उस साइज़ का रहेगा तो आप इसमें चार ईंट आराम से उठा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम पाँचवा ईंट एडजस्ट करते हैं, अगर होता है ठीक, नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे हम ईंट को बदल देते हैं। अब देखिए हमारा चार ईंट हो गया, अब आसानी से हम इसको उठा सकते हैं। तो चलिए अब इस प्लास्टिक को हम निकाल देते हैं। अब ईंट इस जुगाड़ को यहाँ पे लगाएंगे और उठाएंगे। तो देखिए ये जुगाड़ हमारा एकदम आसानी से काम कर रहा है ना, कमाल का जुगाड़।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।